Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो भाई आप सभी की डिमांड पर मैंने स्टार्ट किया है क्लास 9th का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट जो कि है फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान। सो, हुआ ये कि भाई बच्चे बोल रहे थे कि मैम बहुत ज़्यादा केमिस्ट्री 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 हो गई है, सो प्लीज़ मैम अब हमारे लिए फिजिक्स का भी कुछ स्टार्ट करिए। सो मैंने सोचा भाई ये तो मुझे पढ़ाने में और भी ज़्यादा मज़ा आता है, तो आप सभी के डिमांड पर मैंने स्टार्ट किया है हमारे क्लास 9 फिजिक्स का एक न्यू चैप्टर जो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार मज़ेदार चैप्टर है और उस चैप्टर का नाम है motion यानी कि गति। सो, ये इस चैप्टर में बहुत कुछ हमें अपने डेली लाइफ के बारे में और फिजिक्स के बारे में जानने को मिलेगा। सो, हो जाइए तैयार। और स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ यहाँ पर कि सबसे पहले थोड़ा सा चैनल के बारे में जान लेते हैं। सो बेटा ध्यान से सुनिएगा, यदि क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में आप किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी तरीके की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ हम पांच State Board कवर कराते हैं, जैसे यूपी बोर्ड, जैसे bihar board, जैसे mb board, Rajasthan board and very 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 important Delhi board. साथ ही साथ बेटा मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि हमारे चैनल पर हम जितनी भी क्लासेस आपको देते हैं ना, वो सब होती हैं अरेंज्ड फॉर्मेट में, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम करवाते हैं आप सभी का कवर एंड वेरी इंपॉर्टेंट आपके सारे डाउट्स करते हैं दूर। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, बच्चे कहते हैं कि मैम एक बात बताइए, आप ये जितना भी हमें पढ़ाते हैं इन सब के नोट्स हमें कहाँ से मिलेंगे? सो बेटा नोट्स के लिए नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप हमारे चैनल पर जो भी हम पढ़ाते हैं उसके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। सो, ये था एक छोटू सा पार्ट जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ हमारे फिजिक्स का very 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 important part, जो कि क्या होने वाला है, सो वो होगा हमारा पाठ परिचय। सो बेटा बात कुछ ऐसी है कि मैं motion चैप्टर तो आपको पढ़ाऊंगी ही पढ़ाऊंगी, लेकिन सबसे पहले मैं आपको क्या बताऊंगी कि इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके सो भाई वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले तो लाइक कर देना, और शेयर नहीं किया हो तो अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर से ज़रूर शेयर कर देना, ताकि उनको भी पता चल जाए कि मैम ने क्या स्टार्ट किया है। सो मैम ने स्टार्ट किया है चैप्टर ओवरव्यू, मैम ने दे दिया है फिजिक्स का एक बहुत ही प्यारे से चैप्टर का। सो बात कुछ ऐसी है कि मैम हम क्या पढ़ेंगे बेटा, सबसे पहले तो मैं आपको यही बताने जाऊंगी इसमें, सबसे पहले तो बेटा मैं आपको यही बताऊंगी कि ये motion क्या होता है, यानी कि भाई ये गति क्या है। सबसे पहले तो बेटा हम इसी ही के बारे में जानेंगे। किसके बारे में जानेंगे कि यस motion यानी कि गति क्या है। फिर मैं आपको गति पूरा एक्सप्लेन करूंगी। जैसे एक बात बताओ गति, और हाँ सबसे इंपॉर्टेंट, मैं जितना भी यहाँ पर इस चैप्टर में पढ़ाऊंगी ना, अब चैप्टर ओवरव्यू जो दे रही हूँ, जहाँ इतनी सारी चीज़ें आपके सामने हैं, ये सारी चीज़ें हम कैसे पढ़ने वाले हैं, तो हम इस पूरी कहानी को पढ़ेंगे किसकी सहायता से, चीकू चिंकी के सहायता से। दो दोस्त आपको यहाँ पर मिलेंगे, एक का नाम होगा चीकू, है ना, और भाई एक का नाम क्या होगा, सो एक का नाम होगा चिंकी। चिंकी के बाल थोड़े से लंबे लंबे से बना देते हैं। ओके, सो एक का नाम होगा चीकू और एक का नाम होगा चिंकी। इन दोनों की मदद से ही हम पूरी फिजिक्स अच्छे से पढ़ेंगे, मज़ेदार तरीके से पढ़ेंगे। सो यस, सबसे पहले तो बेटा हम यही जानेंगे कि ये motion यानी गति होती क्या है। इसके बारे में जानने के बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी सरल रेखीय गति के बारे में, जो ही हमारे टॉपिक के अंदर हमें पढ़ना होगा। मैं आपको बताऊंगी सरल रेखीय गति क्या होती है, एक समान गति क्या होती है और असमान गति क्या होती है। क्या बोला मैंने कि भाई गति पढ़ने के बाद हमें ये जानना होगा कि एक समान गति क्या है और असमान गति क्या है। तो मैम एक बात बताइए, इन दोनों में कोई अंतर होता है क्या? नाम में ही देख लो भाई, जब नाम में अंतर है तो काम में तो अंतर होगा ही होगा ना। सो नाम में अंतर है तो काम में भी अंतर होगा। यही एक कारण है कि हम दोनों के बारे में जानेंगे। मज़ेदार है, बहुत मज़ा आएगा। डेली लाइफ के जो एग्जाम्पल्स होते हैं, हमारे चलने से रिलेटेड, हमारे गिरने से रिलेटेड, किसी भी चीज़ की अगर बात करें सो उससे रिलेट करके हम पूरी फिजिक्स पढ़ेंगे। और नेक्स्ट हमारा डिस्कशन का टॉपिक होगा गति की दर का मापन कैसे करना होगा। सो गति की दर को मापा जा सकता है, जी हाँ बिल्कुल मापा जा सकता है, जिसके लिए मैं आपको बताऊंगी दिशा के साथ चाल। अच्छा, बात कुछ ऐसी है, चाल की बात चल रही है तो इसमें ना कुछ और चीज़ें भी जानना होगा, जैसे वेग में परिवर्तन की दर बोल रहे हैं, गति का ग्राफीय प्रदर्शन जहां बोल रहे हैं, दूरी समय ग्राफ, वेग समय ग्राफ, ये तो सब ठीक है, ये सब हमें वन बाय वन करके पढ़ना होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ ये सारी की सारी चीज़ें आपको तब ही समझ में आएंगी चुन्नू मुन्नू, जब आपको कुछ चीज़ें पता होंगी। मैम वो चीज़ें क्या होंगी तो सुनो, चीकी चिंक, चीकू और चिंकी को मैं थोड़ा सा लेके जा रही हूँ साइड में। बेटा यहाँ खड़े हो जाओ, ओके खड़े हो गए हैं ये चीकू और चिंकी। सो मैं यहाँ पर हमारे चीकू, प्यारे से चीकू का नाम लिख देती हूँ और मैं यहाँ पर हमारी प्यारी सी चिंकी का नाम लिख देती हूँ। अब बात कुछ ऐसी है बेटा, और वो क्या है कि मैम अब आप हमें क्या बताने वाले हो कि इसमें हमें अलग से आपके सिलेबस का पार्ट ही है वो, लेकिन बहुत प्यारे तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी इसके बारे में। और वो क्या है बेटा, सो बेटा हम सबसे पहले motion तो जानेंगे ही जानेंगे, यानी कि हम गति तो जानेंगे ही जानेंगे, लेकिन मैं आपको एडिशनली बताना चाहती हूँ कि मैं आपको पढ़ाऊंगी गति के प्रकार। गतियां भी बेटा कई प्रकार की होती हैं, उसे हम जानेंगे। फिर मैम आपको क्या पढ़ाएंगे? सो यस, इतनी सारी चीज़ें जब हम ध्यान से देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि यार हमें ना दूरी भी पढ़ना है। सो यस, मैम आपको पढ़ाएंगे फिर कि दूरी क्या होती है, यानी कि डिस्टेंस क्या होती है, है ना। हम जानेंगे भाई दूरी क्या है। सो यस, दूरी अलग होता है। अब आप ये मत कहना कि मैम ये कोई पढ़ने वाली चीज़ है क्या, बेटा class 9th में हो, सबसे ज़्यादा बेसिक पार्ट है ये आपका, तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही। सो यस, दूरी के बाद मैं आपको क्या पढ़ाऊंगी, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, विस्थापन क्या होता है। क्लियर? दूरी के बाद मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ कि भाई ये जो विस्थापन है ना बेटा, यानी कि ये जो डिसप्लेसमेंट है ना, ये क्या होता है इसके बारे में हम जानेंगे, क्योंकि विस्थापन होती है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, यानी कि न्यूनतम दूरी। बेटा आपको पता है दूरी और न्यूनतम दूरी में अंतर है, यानी डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट में दूरी और विस्थापन में अंतर है। हम जानेंगे कि भाई इनकी इकाई क्या होती है, यूनिट्स क्या होती हैं। यही इसी ही चैप्टर में मैं आपको पढ़ाऊंगी राशियों के भी बारे में, क्योंकि आपके पेपर में बाकायदा क्वेश्चन आता है कि अगर दूरी है, विस्थापन है, तो ये अदिश राशि है या सदिश राशि है। सो यस, हम राशि भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आते हैं उसके बाद और क्या पढ़ना है हमको, तो मैं आपको पढ़ाऊंगी और हमारा हो जाएगा यहाँ पर चाल यानी कि स्पीड। और मैं आपको क्या पढ़ाऊंगी, तो मैं आपको पढ़ाऊंगी चाल के साथ साथ वेग। मैम ये तो एक ही होते हैं ना, ना जी ना, ये है हमारी स्पीड बेटा, और वेग बोले तो हमारी क्या हो जाएगी, वेलोसिटी हो जाएगी। वेग बोले तो क्या हो जाएगी बेटा, वेलोसिटी हो जाएगी। सो चाल यानी स्पीड अलग कहानी है, वेलोसिटी वेग क्या हो जाएगी, अलग कहानी। ओके, सो दोनों में अंतर है, दोनों में डिफरेंस होता है, दोनों में क्या होता है अंतर, ठीक है। फिर और क्या पढ़ेंगे बेटा हम, सो हम यहीं पर पढ़ेंगे किसके बारे में, हम जानेंगे त्वरण के बारे में। मैम ये त्वरण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बेटा, हम इसे बोलते हैं एसेलरेशन। सो त्वरण को इंग्लिश में एसेलरेशन बोलते हैं। कौन सी राशि होती है, क्या इसकी परिभाषा होती है, इसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी कि भाई आपको पढ़ना होगा v माइनस यू अपॉन में t, जो कि इसका फॉर्मूला होता है। मैम आपको बताएंगे v मतलब क्या होता है, u मतलब क्या होता है और t यानी समय का मतलब क्या होता है। क्या आप सभी मेरी पूरी बात समझ पाए क्या बेटा?
जल्दी से बोलो। और यस, इतने अच्छे से इतने प्यार से मैम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, लाइक शेयर तो बनता है यार, लाइक शेयर करते चलो और कमेंट सेक्शन में बताते चलो एक्साइटेड हो कि नहीं हो ये चैप्टर पढ़ने के लिए। भाई मैम तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है क्योंकि मैम ने सोच के रखा है एकदम शानदार तरीके से हम फिजिक्स पढ़ेंगे। तो हाँ, अभी ये भी बताऊंगी कि क्या-क्या कवर करेंगे, बट ये चैप्टर समझ में आ गया ना। ग्राफ की हेल्प से जब दूरी नहीं पता होगी, वेग ही नहीं पता होगा, तो दूरी समय ग्राफ कहाँ से बता पाओगे बेटा, वेग समय ग्राफ कहाँ से बता पाओगे, नहीं बता पाओगे। इसीलिए मैम आपको बताएंगे कि दूरी समय ग्राफ क्या होता है, पर पहले दूरी क्या होती है, वेग समय ग्राफ क्या होता है। हम यहाँ पर हर तरीके के ग्राफ को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे कि इन ग्राफ्स का मतलब क्या होता है, है ना। समय कहाँ होता है मैम, इसमें समय कहाँ पर हमें शो करना होता है, इसमें वेग कहाँ शो करना होता है, इसमें दूरी कहाँ शो करनी होती है, सारी चीज़ें हम जानेंगे, है ना। और काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो I hope कि आपको मैंने जितना एक्सप्लेन किया हो वो समझ में आ गया हो। नाउ अब बात आती है कि मैम और क्या-क्या होगा। सो गति के समीकरण होने वाले हैं, एक समान वृत्तीय गति होने वाली है, है ना। अच्छा, इसी के साथ हम पढ़ेंगे ncert सॉल्यूशंस को, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, ये सारा पार्ट हम क्या करेंगे बेटा, डिस्कस। लेकिन बात ये आती है कि मैम एक बात बताइए, गति के समीकरण पेपर में आते हैं क्या? जी हाँ, बिल्कुल आते हैं। क्या बोला मैंने कि यस, जी हाँ, बिल्कुल गति के समीकरण आते हैं। और बेटा गति के कुल कितने समीकरण होते हैं? तीन समीकरण होते हैं। गति के कितनी इक्वेशंस होती हैं? तीन इक्वेशंस होती हैं। उन तीनों के ही बारे में हम जानेंगे, जहां थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको गति के नियम भी एक्सप्लेन करूंगी, थोड़ा थोड़ा सा तो जानना पड़ेगा। ओके, एक समान वृत्तीय गति क्या होती है, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, ये भी हमें क्या करना होगा, जानना होगा। सो ये कुछ मेन कहानी होगी। पीछे हमने ये जाना, आगे हमने ये जाना, ये हमारे डिस्कशन का पॉइंट होगा, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट आते हैं अब हम कि मैम बस इतना ही होगा क्या? नहीं बेटा, आपके चैप्टर के बीच में ध्यान से सुनिएगा, आपके चैप्टर के बीच में पाठ्यगत प्रश्न होंगे, वो भी मैं आ, करूंगी आप सभी को एक्सप्लेन। इसी के साथ आपके चैप्टर के बीच में आपको समझाने के लिए क्या होंगे बेटा, एग्जाम्पल्स होंगे, यानी कि उदाहरण होंगे। अरे भाई न्यूमेरिकल्स होंगे जिन्हें देख के आप सभी को लगता है बहुत ज़्यादा डर। सो यस, वो न्यूमेरिकल्स भी मैम आपको वन बाय वन करके कराएंगे सॉल्व। सो मैंने क्या बोला है, गति के समीकरण हो जाएंगे, एक समान वृत्तीय गति हो जाएगी, चैप्टर के बीच में जो पाठ्यगत प्रश्न है हो जाएंगे, एग्जाम्पल्स हो जाएंगे, न्यूमेरिकल्स, एग्जाम्पल्स में ही न्यूमेरिकल्स होंगे वो हो जाएंगे। अब बात आती है very important part, NCERT solution. So ma'am आपको क्या करवाएंगे, NCERT solutions. आपके इस चैप्टर में जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सब मैम आपको करवाएंगे। हम करेंगे भाई एमसीक्यूज। इतना पढ़ने के बाद ये तो बनता ही है ना आपका सबसे सबसे ज़्यादा फेवरेट पार्ट, और वो क्या है, एमसीक्यूज। सो यस मैम आपको करवाएंगे एमसीक्यूज एंड मैम आपको क्या करवाएंगे, most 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 important questions, जिसे मैं बेटा तीन कैटेगरी में करवाऊंगी। जहां मैं आपको क्या बताऊंगी, लघु उत्तरीय प्रश्न, जहां पर मैं आपको क्या पढ़ाऊंगी, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, और इसी के साथ अच्छा सबसे ऊपर हमें ऐसा लिखना है अति लघु उत्तरीय, कोई बात नहीं है ना, अति लघु उत्तरीय हो जाएगा, ठीक है, फिर हो जाएगा लघु उत्तरीय, फिर क्या हो जाएगा भाई, दीर्घ उत्तरीय। ओके, सो ये तीन चीजें हमें पढ़नी होंगी। मैम आपको बताएंगे कि फिजिक्स में क्या करोगे आप, जैसे केमिस्ट्री में तो आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न लिखना आ चुका है कि हाँ कम कम शब्दों में आंसर देना है। लघु उत्तरीय में मैम आपको बताएंगे कि फिजिक्स में अति लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय लिखना कैसे है, क्योंकि वो केमिस्ट्री थी और ये फिजिक्स है भाई, चेंजेस तो है, सब्जेक्ट है बेटा, ये टॉपिक्स भी नहीं है, ये खुद में एक सब्जेक्ट है। साइंस के खुद के तीन सब्जेक्ट होते हैं, साइंस अकेला नहीं है, इसके अंदर हमें केमिस्ट्री अलग पढ़ना होता है, फिजिक्स अलग, बायोलॉजी अलग। सो आई होप कि आपको समझ में आ गई होगी मेरी पूरी कहानी जो मैंने आपको एक्सप्लेन की। तो भाई आज के लिए इतना ही इस चैप्टर ओवरव्यू में, जहां मैंने आपको जो जो मैं इस चैप्टर में कराने वाली हूँ वो मैंने बताया है। सो वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है चुंगू मुंगू, तो चंगू मंगू जल्दी से मेरी इस प्यारी सी वीडियो को लाइक करो, इसे करो शेयर एंड वेरी इंपॉर्टेंट हमारे इस प्यारे से चैनल को कर दो सब्सक्राइब। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ वाईटी पर हमसे लाइव क्लासेस ले सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू भी हमसे जुड़ सकते हैं एंड वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे जुड़ के बेटा हमारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। खूब पढ़ाई करें ताकि आपकी फोटो भी हम यहाँ पर लगा सकें। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं मैग्नेट ब्रेन्स के जहाँ आप कनेक्ट हो सकते हैं हमसे, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. And very important notes कहाँ से मिलेंगे ना, सो भैया ये रही लिंक ई नोट्स और ई बुक की। ये है हिंदी इंग्लिश मीडियम के कुछ टॉप कोर्सेज जैसे cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, Vedic maths crash course and very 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 important spoken English. So Hindi English medium के हैं ये टॉप कोर्सेज। वीडियो कैसी लगी है इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और प्यारे प्यारे कमेंट्स करना नहीं भूलना। Thank you class.